आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में आज हम बनाएंगे तर्बुज का जूस गर्मियों का सीजन आ चुका है जो कि गर्मी के मौसा में बहुत ही फायदा करता है तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं तर्बुज का जूस बनाने के लिए हमने यहां पे 300 ग्राम तर्बुज ले लिए काटके आप देख सकते हैं अब हम एक मिक्सी जार ले लेंगे कि सारे कटोई वे तर्बुज इसमें हम डाल देते हैं अब हमने 5-6 पीस पुदिना के पते लिए हैं काला नमक हम इसमें आधा चमश डाल रहे हैं आप अपने स्वाथ का नसार डाल सकते हैं हिम्बु ले लिए हैं प्रस इसमें हम डाल देते हैं अब तर्बुज को हम ग्रैंड कर लेते हैं कि एक बार हमने से मिक्सी में चला लिया है अब हम इसमें हाप कटोरा चीनी डाल देते हैं कि आप अपने स्वाथ के अनुसार एक कटोरा चीनी भी डाल सकते हैं अब हम इसे एक बार फिर से ग्रैंड कर लेते हैं अब आप देख सकते हैं तर्बुज को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है यह अच्छे से मेरा जूस बन गया है अब इसे हम छान लेते हैं अब इस एक बावल में हम अच्छे से छान लेते हैं अब मेरा जूस बनके रेडी है सर्विंग ग्लास में निकाल लेते हैं हमने दो सर्विंग ग्लास ले लिए हैं अब इसमें हम डालेंगे आइस हमने इसमें आज डाल दी हैं अब हम इसमें तर्बुश का जूश डाल देंगे हमने जूश को सर्विंग ग्लास में निकाल लिया है अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पुदीना पत्ता अब यह सर्व करने के लिए पूरी तरह से रेडी है अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और वेल आइकन को दबाना ना भू झाल